हेलो डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अध्यापक लिखित परीक्षा के लिए Science के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, और इस टॉपिक का नाम है कंपोजिशन ऑफ sunlight, यानी सूर्य के प्रकाश का संगठन, यानी सूर्य के प्रकाश में किस किस तरह की चुंबकीय तरंगें होती हैं उसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि इसके पहले मैं और भी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। और हाँ, आप मेरे लिए एक छोटा सा काम कर सकते हैं कि इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके इस तरह के और भी वीडियोस अपलोड करने के लिए। और अब देखते हैं कि आज के इस वीडियो में क्या है।
सूर्य के प्रकाश का संगठन, यानी अगर इंग्लिश में कहें तो उसको बोलेंगे कंपोजिशन ऑफ sunlight. इसका मतलब है कि सूर्य के प्रकाश में क्या-क्या मिश्रित होता है। तो सबसे पहले ये बात करते हैं, जो सूर्य का प्रकाश होता है वो एक तरह से चुंबकीय तरंगों के रूप में होता है, और ये चुंबकीय तरंगें तीन तरह की होती हैं। यहाँ पर आपको ये बात याद रखनी है कि मैं जो भी पॉइंट आपको बता रहा हूँ उससे भी क्वेश्चन क्रिएट करके पूछा जा सकता है, इसलिए मेरे द्वारा कही गई हर बात आपको अच्छे से समझनी है। तो पहला मैंने क्या बोला कि सूर्य का जो प्रकाश होता है उसमें हमें तीन तरह की चुंबकीय तरंगें मिलती हैं और सभी की तरंगदैर्ध्य अलग-अलग होती हैं। और देखिए अब नंबर एक पे क्या है, पराबैंगनी तरंगें, जिसको यूवी रेस यानी अल्ट्रावायलेट रेस भी कहा जाता है। और नंबर दूसरा है दृश्य प्रकाश तरंगें यानी विजिबल लाइट रेस। इसके नाम से ही आप इसका मतलब समझ जाएंगे, दृश्य प्रकाश यानी जिसको हम आंखों से देख सकते हैं। और इसके बाद जो नंबर तीन पर है उसका नाम है अवरक्त तरंगें, इंफ्रारेड रेस। ओके, तो ये तीन वो चुंबकीय तरंगे हैं जो कि हमें सूर्य से प्राप्त होती हैं। नंबर एक पराबैंगनी, दूसरा दृश्य प्रकाश तरंगें और इसके बाद अवरक्त तरंगें। तो ऐसे भी क्वेश्चन क्रिएट किया जा सकता है, जैसे पूछ दिया जाए कि सूर्य के प्रकाश में कितने प्रकार की चुंबकीय तरंगें होती हैं, तो आपको इन तीनों का नाम वहां पे लिखना होगा। और इसके बाद अब मैं आपसे एक एक करके बात करता हूं सभी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं पराबैंगनी तरंगें यानी अल्ट्रावायलेट रेस के बारे में। तो ध्यान रखना है, जो सूर्य का प्रकाश होता है, जो सूर्य का प्रकाश होता है उसमें उपस्थित पराबैंगनी तरंगें, इनकी तरंगदैर्ध्य न्यूनतम होती है, यानी इनकी तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है, न्यूनतम होती है और ये किरणें अदृश्य होती हैं। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये किरणें अदृश्य होती हैं यानी इनविजिबल होती हैं, यानी इन्हें आप आंखों से नहीं देख सकते हैं। और इसके बाद अगर बात करें कि जो न्यूनतम तरंगदैर्ध्य है वो कितनी है, तो इसकी रेंज होती है one into ten to power minus eight से लेकर four into ten to power minus seven. तो ये इसका रेंज है, यानी जो पराबैंगनी किरणें होती हैं उनकी तरंगदैर्ध्य one into ten to power minus eight से लेकर four into ten to power minus seven metre तक होती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये अदृश्य होती हैं और आंखों से दिखाई नहीं देती हैं। और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है त्वचा में विटामिन डी उत्पन्न करती हैं। फ्रेंड्स, कई बार लोग कहते हैं, होता ही है कि लोग कहते हैं कि सूर्य के प्रकाश में विटामिन डी मिलता है। अगर ये कहा जाए कि सूर्य के प्रकाश में विटामिन डी मिलता है तो ये कहना पूरी तरह से गलत होता है। क्यों गलत होता है? इसलिए गलत होता है क्योंकि हमारी जो स्किन होती है, स्किन में जो फैटी एसिड्स होते हैं, तो वो जो फैटी एसिड्स होते हैं वो अल्ट्रावायलेट रेस यानी पराबैंगनी जो तरंगे होती हैं उसकी उपस्थिति में विटामिन डी को उत्पन्न करती हैं। ओके, तो ऐसा नहीं होता है कि पराबैंगनी तरंगों में कोई विटामिन डी होता है, ऐसा नहीं होता है। यानी हमारी बॉडी ही इस तरह से होती है, बॉडी हमारी इस तरह से बनी होती है कि अगर हम पराबैंगनी तरंगें हमको मिल जाएं, अर्थात हम सूर्य के प्रकाश में बैठ जाएं, तो हमारी बॉडी में डी उत्पन्न अपने आप हो जाता है। कहने का मतलब है कि हमारे पास पराबैंगनी तरंगें होनी चाहिए जो कि सूर्य के प्रकाश में मिलती हैं, इसलिए लोग कह देते हैं कि सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी मिलता है, लेकिन ये सच नहीं है। सच क्या है? सच ये है कि हमारी बॉडी पराबैंगनी तरंगों की उपस्थिति में विटामिन डी का संश्लेषण करती है, अर्थात विटामिन डी उत्पन्न होता है। तो इस तरह से ये पॉइंट आप जरूर याद रखिए। मान लीजिए क्वेश्चन ऐसे बना के पूछ दिया जाता है कि सूर्य के प्रकाश की कौन सी किरणों से विटामिन डी उत्पन्न होती है, तो आपको बताना होगा अल्ट्रावायलेट रेस यानी पराबैंगनी किरणें। और इसके बारे में बताएं अदृश्य होती हैं, यानी इनको देख नहीं सकते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। और इसके बाद नेक्स्ट सेकंड नंबर टू की बात करते हैं, दृश्य प्रकाश तरंगें, यानी जिनको हम देख सकते हैं, विजिबल लाइट रेस, इसके बारे में देखते हैं। यानी जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि इन्हें हम आंखों से देख सकते हैं, इसलिए इसको दृश्य प्रकाश कहा जाता है। और आपने नाम सुना होगा वीबग्योर, अच्छे से आपने नाम सुना होगा वीबग्योर। यहाँ पे पूरा सीक्वेंस होता है जहाँ पे मतलब होता है violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, है ना। इनका आपने पूरे सभी का सातों का अच्छे से नाम सुना होगा। इसको हिंदी में बैनी आह पिनाल भी कहा जाता है। यानी एक ये एक सिस्टमेटिक सीक्वेंस है कि किसका रेंज कितना ज़्यादा होता है, यानी प्रिज्म से गुजरने के बाद किसका सबसे ज़्यादा विचलन होता है उसका ये रेंज है। तो अब देखते हैं इसकी रेंज के बारे में, यानी जो दृश्य प्रकाश तरंगे हैं उसका जो तरंग दैर्ध्य है वो कितना है। इसका तरंग दैर्ध्य four into ten to power minus seven से लेके seven into ten to power minus seven metre तक होता है। और अगर इसको माइक्रोन में चेंज करना चाहें तो बोल सकते हैं zero point four micron to zero point seven micron. और आपको मैं बता दूं कि one micron equal ten to power minus seven metre होता है। अब मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे वीबग्योर की वीबग्योर की बात की थी। देखिए होता क्या, जैसे मान लो कोई प्रिज्म है और प्रिज्म से अगर किसी वाइट रे, जो प्रकाश की वाइट रे होती है, उसको अगर पास कराया जाए तो इस तरह से यहाँ पे अब ये सात अलग-अलग रंगों में विभाजित हो जाती है। तो ऐसे सात मान लीजिए मैंने यहाँ पे पहले, पहले सबसे नीचे जो आता है वी आता है, फिर आई होता है, उसके बाद बी होता है, उसके बाद जी होता है, फिर वाई होता है, फिर ओ होता है, फिर आर होता है। यहाँ पर फिगर पूरी तरह से सही नहीं बना है, लेकिन समझिए जो सबसे पहले नीचे है वी, इसका मतलब है कि जब आपने प्रकाश, जो सफ़ेद प्रकाश किरण होती है उसको प्रिज्म से पास कराया तो जो सबसे ज़्यादा जो विचलित होती है वो होती है वी, उससे कम आई मतलब इंडिगो, उसके बाद ब्लू, उसके बाद ग्रीन, उसके बाद येलो, उसके बाद ऑरेंज, उसके बाद रेड। अगर देखा जाए तो सबसे कम जिसका प्रकीर्णन होता है वो रेड होता है, यानी रेड सबसे कम ज़्यादा, सॉरी सबसे कम यहाँ पे विचलित होती है। तो इसीलिए यहाँ पे जो रेड कलर है इसका प्रकीर्णन बहुत कम होता है। और आप जानते हैं कि रेड कलर का प्रयोग सिंबल के रूप में भी किया जाता है, क्योंकि अगर खुले आसमान में रेड कलर को जलाया जाएगा तो बहुत दूर तक दिखाई देगा, इसलिए ट्रेन्स में आपने देखा होगा कि सिग्नल के रूप में इसी कलर को यूज किया जाता है। तो आप इन बातों को जरूर याद रखिएगा। ओके, और जैसे कि मैंने बोला कि ये दृश्य प्रकाश होती हैं, इनको आंखों से देखा जा सकता है। और यहाँ पे ये four micron to seven micron, sorry zero point four micron और जीरो पॉइंट सेवन माइक्रोन, इसको भी याद रखिएगा। और one micron equal ten to power minus six metre होता है, ऐसा भी याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं अवरक्त तरंगों के बारे में, यानी इंफ्रारेड तरंगों के बारे में। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आंखों द्वारा नहीं देख सकते हैं, यानी ये ऐसी तरंगें होती हैं जिनको आंखों के द्वारा नहीं देखा जा सकता है। और इसके बाद इनकी जो रेंज होती है ये seven point zero into ten to power minus seven से लेकर one into ten to power minus three metre तक होती है। और यही वो तरंगें होती हैं जो कि हीट को प्रोड्यूस करती हैं, यानी पृथ्वी तक आने वाली, सॉरी जब ये पृथ्वी तक आती हैं तो रास्ते में जो भी चीज़ होती हैं उसमें हीट उत्पन्न करती हैं, वो अवरक्त तरंगें ही होती हैं। और ये भी साथ साथ में याद रखना है कि सूर्य के प्रकाश का केवल एक तिहाई भाग अवरक्त प्रकाश के रूप में होता है। और मैंने जैसे बोला कि अपने मार्ग में आने वाली वस्तु का ताप बढ़ा देती हैं, यानी जो हीट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं वो अवरक्त तरंगें ही होती हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो भी डिफाइन किया है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल हैं, आप इनको अच्छे से तैयार कर लीजिए ताकि इनसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसे कर पाएँ। इस